हाँ जी बेटा, good evening to all of you. आज की क्लास में बेटा हमने बात करनी है Harmonic Mean के बारे में। तो Harmonic Mean के बारे में बेटा सबसे पहली बात जो आपको पता होनी चाहिए, Harmonic Mean is a mathematical average. दो तरह के एवरेज बेटा मैंने बताए थे आपको, mathematical average and positional average. Mathematical average में हम तीन एवरेज को इंक्लूड करते हैं, arithmetic mean, harmonic mean and geometric mean. तो एक बेटा हम Arithmetic Mean सबसे पहला कर चुके हैं। आज हमने बेटा second type of mean discuss करना है, that is Harmonic Mean. तो first is Harmonic Mean is a type of mathematical average. अब बेटा Harmonic Mean होता क्या है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। Harmonic Mean is defined as the reciprocal of arithmetic mean of reciprocals of observations, या इसको वैल्यू ऑफ वेरिएबल्स भी आप कह सकते हैं ऑब्जर्वेशंस को। हाँ जी बेटा, देखिए यहाँ पे बेटा मैंने क्या लिखा, ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैंने लिखा रेसिप्रोकल ऑफ ऑब्जर्वेशंस। ऑब्जर्वेशंस का मतलब बेटा यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एक्स की, वैल्यूज ऑफ वेरिएबल। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बेटा एक्स की तीन वैल्यूज ले ली, टू, फोर एंड सिक्स। ठीक है बेटा, अब मैंने क्या किया, सबसे पहले रेसिप्रोकल ऑफ ऑब्जर्वेशंस, एक्स की सभी वैल्यूज का रेसिप्रोकल वन अपॉन एक्स। रेसिप्रोकल का मतलब बेटा न्यूमिरेटर को डिनोमिनेटर में कन्वर्ट कर दीजिए, डिनोमिनेटर को उसका अपोजिट पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हो कोई चीज़, जब हम उसको क्यू अपॉन पी में कन्वर्ट करते हैं तो दैट इज कॉल्ड रेसिप्रोकल। ठीक है, तो टू का रेसिप्रोकल वन अपॉन टू, फोर का रेसिप्रोकल वन अपॉन फोर और सिक्स का रेसिप्रोकल वन ओवर सिक्स। इसको बेटा कैलकुलेट कीजिए, ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये हो गया बच्चों zero point two five and this is zero point one upon six. बेटा मैं यहाँ एक काम कर रहा हूँ, वन सिक्स की जगह बेटा मैं फाइव ले रहा हूँ ताकि हमें कैलकुलेटर की आवश्यकता ना पड़े। तो ये हमारा ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, तो ये यहाँ तक बेटा अभी हुआ रेसिप्रोकल ऑफ ऑब्जर्वेशन। अब आगे पढ़िए, आगे क्या कहता है, Reciprocal of arithmetic mean, arithmetic mean of the reciprocal of observations. अब देखिए, अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो हमारा रेसिप्रोकल्स है इसका अर्थमेटिक मीन निकालना है। अर्थमेटिक मीन ऑफ रेसिप्रोकल्स क्या बनेगा, arithmetic mean of reciprocals is equal to, हाँ जी बेटा, अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला हमारा ये होता है, देखिए समेशन एक्स, एक्स की जगह बेटा यहाँ वन अपॉन एक्स लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम अर्थमेटिक मीन ऑफ एक्स नहीं निकाल रहे, रेसिप्रोकल्स का अर्थमेटिक मीन निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमने पहले किया हुआ है अर्थमेटिक मीन में, वही सेम फॉर्मूला अप्लाई करना है, बट यहाँ पर आपको वन अपॉन एक्स लिखना है। समेशन वन अपॉन एक्स, ये बेटा हम यहाँ से कैलकुलेट कर लेते हैं। इसकी वैल्यू देखिए कितनी आ रही है, ये आ रहा है बेटा five zero point nine five. ये बेटा हमारी समेशन वन ओवर एक्स की वैल्यू आ गई। तो इस वैल्यू को बेटा मैं यहाँ पुट कर रहा हूँ zero point nine five upon N. N की वैल्यू बेटा बनेगी, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितनी है, थ्री, नंबर ऑफ आइटम्स यहाँ पर हमारी थ्री है, तो बेटा मैं इसको थ्री से डिवाइड कर दूंगा, बट ध्यान रखिएगा zero point nine five upon three ये हमारा Harmonic Mean नहीं आया अभी। अभी क्या कहता है देखो, अभी हमने पहले तो क्या किया देखो, रेसिप्रोकल ऑफ ऑब्जर्वेशन, ये हमारा स्टेप वन हो गया, जो हमने step one. Second arithmetic mean, arithmetic mean ये बेटा हमारा सेकंड स्टेप हो गया, ये हमने सेकंड स्टेप कर दिया। अब तीसरा आगे देखिए क्या कहता है, harmonic mean is defined as reciprocal of arithmetic mean. Arithmetic mean का बेटा जो फॉर्मूला है उसका भी रेसिप्रोकल करना है, ये हमारा Harmonic Mean होगा थर्ड स्टेप में जो हम कैलकुलेट करेंगे। ये हमारा फर्स्ट स्टेप था, देखो पहले रेसिप्रोकल कैलकुलेट करना। सेकंड स्टेप में हमने क्या किया बेटा, अर्थमेटिक मीन निकाला उसका, जो हमने फॉर्मूले किए हुए हैं पहले Individual series का फॉर्मूला अप्लाई करके, जो हमारा अर्थमेटिक मीन में बेटा ये फॉर्मूला होता था ना, summation x upon N, formula वही है, बस सिर्फ चेंज क्या है, इस एक्स को किससे रिप्लेस कर दिया, वन अपॉन एक्स से, क्योंकि हमने arithmetic mean of reciprocals calculate किया। अब क्या करना बेटा, अब हमें निकालना है Harmonic Mean. Harmonic Mean क्या है, Harmonic Mean है reciprocal of arithmetic mean, reciprocal of arithmetic mean of reciprocals. हाँ जी बेटा, जो हमारा अर्थमेटिक मीन ऑफ रेसिप्रोकल्स आया था उसका भी बेटा उल्टा करना है। Zero point nine five upon three को जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, इसको क्यू अपॉन पी की फॉर्म में चेंज करेंगे तो बेटा three upon zero point nine five.
ये बेटा जो भी वैल्यू आएगी वो हमारा आंसर होगा। This will be the answer. तो बेटा एक बार मैं स्टेप्स रिपीट कर देता हूँ और मैं अभी स्टेप्स को आपको लिखवाता हूँ। तो सबसे पहले, सबसे पहला स्टेप बेटा हमने क्या किया, देखिए सबसे पहले बेटा हमने एक्स वेरिएबल की वैल्यू ली, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन है, ये गिवन होगी। वन अपॉन एक्स, एक्स की सभी वैल्यूज का रेसिप्रोकल अपने को कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट करके बेटा उसका समेशन कर लेना है। समेशन करने के बाद आपको अर्थमेटिक मीन निकालना है, अर्थमेटिक मीन ऑफ रेसिप्रोकल्स। तो ये फॉर्मूला बेटा लगाएंगे summation one upon x over n. तो इसमें बेटा वैल्यूज पुट कर दो, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारी थ्री हैं, तो zero point nine five upon three, ये बेटा हमारा अर्थमेटिक मीन आया है रेसिप्रोकल्स का। हमें चाहिए Harmonic Mean. Harmonic Mean क्या होगा? Reciprocal of the arithmetic means. जो हमारा अर्थमेटिक मीन आया है ऊपर, इसका भी बेटा रेसिप्रोकल करना है। तो इसको पी अपॉन क्यू फॉर्म से क्यू अपॉन पी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये बेटा जो भी हमारा आएगा इसको कैलकुलेटर से आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ये बेटा हमारा आंसर हो जाएगा। अगर मैं इसको स्टेप्स की फॉर्म में बेटा लिखूं, इसको बेटा मैं स्टेप्स, इसको हम टाइप नंबर बना लेते हैं। टाइप नंबर I think ये हमारी टाइप कौन सी होगी बेटा, अ, जो भी टाइप है बेटा वो देख लेना आपके सीक्वेंस में, ठीक है। मैं टाइप लिख देता हूँ, आई थिंक सेवनटीन टाइप है बेटा, देख लेना, चेक कर लेना, हो सकता है ये एटीन हो, तो जो भी टाइप है उसको सीक्वेंस सीरियल नंबर आप लिख लीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहली टाइप बेटा ये बनेगी इस चैप्टर की, Harmonic Mean की, calculation of harmonic mean in case of individual series. हाँ जी बेटा, अभी मैं Individual series की चर्चा कर रहा हूँ सिर्फ, अभी discrete और continuous series के बारे में बेटा बात नहीं कर रहे हम। तो Individual series में बेटा सबसे पहला क्या स्टेप क्या होगा? सबसे पहले बेटा write all the values of variable, variable की सभी वैल्यूज को आपने लिख लेना है। हाँ जी बेटा, और जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, एक्स से। सेकेंड स्टेप बेटा, calculate the reciprocal of all values of x. X की सभी वैल्यूज का रेसिप्रोकल कराएंगे। कहने का मतलब हम ये कैलकुलेट करेंगे one upon x one, one upon x two, one upon x three, जितनी भी बेटा आइटम है, मैं मान लेता हूँ एक्स की एन वैल्यूज हैं, तो वन अपॉन एक्स एन, जितनी भी वे-, बेटा वैल्यूज होंगी एक्स की सभी का रेसिप्रोकल करना है। जैसे हमारे ऊपर वाले एग्जांपल में जो मैंने लिया इसमें थ्री वैल्यूज थी, तो मैंने तीन का रेसिप्रोकल किया, तो यहाँ पे मैंने लिया एन वैल्यूज हैं, तो एन का रेसिप्रोकल कर देंगे। थर्ड स्टेप में बेटा आपको क्या करना है, थर्ड स्टेप में आपको इनका सम करना है, calculate summation one upon x. Summation one upon x का मतलब बेटा ये है one upon x one plus one upon x two plus one upon x three, और बेटा हमने कितने ऑब्जर्वेशन लिए हैं, एन, तो वन अपॉन एक्स एन। ये बेटा हमारा थर्ड स्टेप हो गया। और फोर्थ स्टेप में, फोर्थ स्टेप में बेटा हम Harmonic Mean निकालेंगे। तो harmonic mean is equal to, हाँ जी बेटा मैं सीधा ही उसका रेसिप्रोकल का डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूँ, N upon N upon one over x one plus one upon x two. ये बेटा जो आपने सम निकाला था अभी, इस सम को बेटा आप ऐसे भी लिख सकते हैं, N upon summation one over x. ये बेटा हमारा Harmonic Mean आ जाएगा। ठीक है, इसको बेटा हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। मैं एक एग्जाम्पल फिर से ले रहा हूँ। हाँ जी बेटा, अपनी तरफ से मैं एक क्वेश्चन ले रहा हूँ बेटा। ठीक है, एक्स की बेटा मैंने कुछ वैल्यूज ले ली, एक्स की वैल्यू बेटा मैंने ले ली वन अपॉन, सॉरी, एक्स की वैल्यू मैं ले लेता हूँ बेटा, एक तो टेन, एक बेटा मैंने ले ली ट्वेंटी, और एक बेटा मैंने ले ली एक्स की वैल्यू फिफ्टी, और एक बेटा मैं ले लेता हूँ, चलो एक वैल्यू और ले लेते हैं हम, twenty, ten, twenty, fifty and hundred. इन मान लीजिए इन फोर आइटम्स का हमें Harmonic Mean निकालना है, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो सबसे पहले बेटा इन सभी का मैं क्या कर रहा हूँ, रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल कैसे कैलकुलेट करेंगे? One upon ten, zero point one, one over twenty, ये बेटा हो जाएगा zero point five zero five, हाँ जी बेटा zero point zero five, one upon fifty, one upon five बेटा होता है ज़ीरो पॉइंट टू, तो ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू हो जाएगा, और वन अपॉन हंड्रेड, इसको बेटा कैलकुलेट करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। अब बेटा क्या करना है, इन सभी वैल्यूज़ का समेशन कर दो। समेशन बेटा जब करेंगे तो I think ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन, वन एट। हाँ जी बेटा ये आ गया ज़ीरो पॉइंट वन एट। उसके बाद बेटा आपको क्या करना है, उसके बाद आपको Harmonic Mean का फॉर्मूला अप्लाई करना है।
Harmonic mean का फॉर्मूला अभी अभी मैंने बेटा आपको बताया, n upon summation one upon x. इस फॉर्मूले में बेटा सबसे पहले एन, एन का मतलब होता है number of observation. Number of observation बेटा हमारे कितने हैं, फोर। तो यहाँ में एन की वैल्यू फोर हो गई, तो एन की वैल्यू को बेटा पुट कर दो इस फॉर्मूले में, और एक समेशन वन ओवर एक्स बेटा ये आया हमारा अभी अभी जीरो पॉइंट वन एट। तो इसको बेटा कैलकुलेट करेंगे तो ये फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाई एटीन, तो इसको बेटा अगर कैलकुलेट करें तो एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स फोर जीरो, ये बेटा आ जाएगा twenty two point two two. This will be the answer. ठीक है, तो ये बेटा बिल्कुल सिंपल है। अर्थमेटिक मीन जैसे हमने कैलकुलेट किया था बिल्कुल सेम वैसे ही करना है, बस इसमें रेसिप्रोकल आपको और करना है। रेसिप्रोकल वैल्यूज ऑफ वेरिएबल का भी करना है, और जो फॉर्मूला था अर्थमेटिक मीन का वो भी बेटा ध्यान से देखो तो रेसिप्रोकल हो गया। अर्थमेटिक मीन में फॉर्मूला हमारा ये था समेशन एक्स ओवर एन, इस फॉर्मूले का बिल्कुल बेटा रेसिप्रोकल कर दिया n upon summation one over x, और एक्स की जगह बेटा क्या पर आएगा। चलिए ये बेटा हो गया हमारा Individual series का। अब बेटा हम चर्चा करते हैं। अच्छा, इसमें बेटा ध्यान रखना एक ही मेथड है, डायरेक्ट मेथड, कोई शॉर्टकट मेथड नहीं है। जैसे हमने अर्थमेटिक मीन किया उसमें डायरेक्ट मेथड भी था, शॉर्टकट मेथड भी था, स्टेप डेविएशन भी था, बट Harmonic Mean में सिर्फ एक ही मेथड है। ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आ जाओ बेटा नेक्स्ट टाइप है, टाइप नंबर एटीन। हाँ जी बेटा, टाइप नंबर एटीन। टाइप नंबर एटीन में बेटा हम बात करेंगे calculation of harmonic mean in discrete series. हाँ जी बेटा, Harmonic Mean discrete series में कैसे कैलकुलेट करते हैं। discrete series बेटा कौन सी होती है जिसमें वेरिएबल एक्स और frequency F both are given. तो इसके बेटा पहले मैं स्टेप्स आपको लिखवाऊंगा, फिर हम एक क्वेश्चन की हेल्प से इसे समझेंगे। तो सबसे पहला स्टेप बेटा जो Harmonic Mean in discrete series में, सबसे पहले आपको क्या करना है, calculate F upon x. हाँ जी बेटा, एफ की बेटा सभी वैल्यूज़ को आपने एक्स से डिवाइड कर देना है। और या बेटा ये भी कह सकते हो आप, सबसे पहले आप वन अपॉन एक्स कैलकुलेट कर लो, एक्स की सभी वैल्यूज़ का रेसिप्रोकल कर लो और बाद में बेटा उसको एफ से मल्टीप्लाई कर दो। बात एक ही है बेटा। अगर आप पहले रेसिप्रोकल कैलकुलेट करेंगे एक्स की वैल्यूज़ का और बाद में एफ से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी एफ अपॉन एक्स ही आएगा। तो आप इसको दो स्टेप्स में भी कर सकते हैं। ये फर्स्ट स्टेप हो जाएगा वन अपॉन एक्स कैलकुलेट करने वाला, और एफ से मल्टीप्लाई करके जो एफ अपॉन एक्स आएगा वो सेकंड हो जाएगा। या आप सिंगल स्टेप में भी कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड स्टेप में बेटा क्या करना है, calculate summation f upon x and summation f. ये बेटा कैलकुलेट करेंगे। समेशन एफ को बेटा हम कैपिटल एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, जैसा कि आपको अर्थमेटिक मीन में बताया गया था। और थर्ड स्टेप में बेटा हम Harmonic Mean निकालेंगे। Harmonic Mean का बेटा फॉर्मूला ये होगा, N upon summation f over x. या बेटा इसको ऐसा भी लिख सकते हैं आप, is equal to summation f over summation f upon x. हाँ जी बेटा, अब इसका एग्जाम्पल लेते हैं। discrete series के लिए बेटा हम दो वेरिएबल्स, सॉरी हमें वेरिएबल तो सिंगल लेना होगा और साथ में बेटा फ्रीक्वेंसी वेरिएबल, इसको बेटा हम एक्स से रिप्रेजेंट कर लेते हैं और फ्रीक्वेंसी एफ। तो वेरिएबल की वैल्यू बेटा मैं ले रहा हूँ टू फोर फाइव और फ्रीक्वेंसी बेटा मैंने ले ली फॉर एग्जांपल ये बेटा ले लिया ट्वेंटी, यहाँ बेटा मैंने ले लिया एट्टी और यहाँ बेटा मैंने ले लिया सिक्सटी। तो आपको Harmonic Mean बेटा कैलकुलेट करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बेटा क्या करेंगे, एफ अपॉन एक्स, तो ट्वेंटी अपॉन टू, ट्वेंटी को बेटा टू से डिवाइड करेंगे, that will give us ten. Eighty divided by four is equal to twenty and sixty divided by five, that will give us twelve. Now calculate summation f upon x. This will give us forty-two and summation f, or you can say n, eighty plus sixty, one forty plus twenty, one sixty.
Now apply the formula of calculating harmonic mean, that is summation f upon summation f over x. तो इसमें बेटा वैल्यूज पुट कर देते हैं। N की वैल्यू n कह लीजिए या बेटा समेशन f ए की बात है, ये हमारा हो गया 160 और divided by summation f upon x is 42। इसको बेटा हम कैलकुलेट करेंगे तो ये 40 अपॉन 80 अपॉन 21। तो ये बेटा जो भी आएगा इसको कैलकुलेटर से आप कैलकुलेट कर लेना, that will be the final answer. ठीक है बेटा, वेरी वेरी सिंपल। ये बेटा हमारी टाइप नंबर 18 हो गई, calculation of harmonic mean in discrete series. अब बेटा हम एक टाइप और कर लेते हैं, टाइप नंबर 19। टाइप नंबर 19 है बेटा हमारी calculation of harmonic mean in continuous series. Continuous series में बेटा Harmonic Mean निकालने का जो प्रोसीजर है वो ऑलमोस्ट discrete series जैसा ही है, बस इसमें सबसे पहला स्टेप आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले जितने भी क्लास इंटरवल होंगे उन सबका मिड वैल्यू कैलकुलेट करना है। Calculate the mid value of each class interval. Mid value निकालने का फॉर्मूला बेटा आपको पता है, lower class limit plus upper class limit divided by 2। Second step बच्चों, calculate F upon M. Discrete series में बेटा हमने एफ अपॉन एक्स किया था, यहाँ पे कैलकुलेट एफ अपॉन एम। अगर आप मिड वैल्यू को एम की बजाय एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं तो यहाँ पे आप वही लिखेंगे calculate F upon x. But थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि discrete series और continuous series को मैंने यहाँ पे मिड वैल्यू को एम से बेटा रिप्रेजेंट किया है। तो calculate F upon M and consequently summation F upon M. Third step में बेटा calculate capital N, capital N और you can say summation F. And the last step is calculate harmonic mean. Harmonic mean is equal to capital N upon summation F upon M.
<clears throat> फॉर्मूला बेटा हमारा वही है। तो इसको बेटा हम एक एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं। फॉर एग्जांपल सपोज कीजिए बेटा आपको एक continuous series गिवन है जिसमें class interval zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty and thirty to forty, और फ्रीक्वेंसी कुछ भी ले लीजिए आप। लो बेटा मैंने ले ली, यहाँ मैंने ले लिया टेन, यहाँ बेटा मैंने ले लिया फिफ्टीन, यहाँ ले लिया जी सेवेंटी फाइव और यहाँ बेटा मैंने ले लिया सेवेंटी। ठीक है, तो कैसे करेंगे बेटा? सबसे पहले मिड वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। जीरो टू टेन की mid value five, fifteen, then twenty five, then thirty five. अब बेटा क्या करना है आपको, F upon M, F over M calculate करेंगे तो टेन को बेटा जब आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो that will give us two, fifteen over fifteen one, seventy five upon twenty five. ठीक है बेटा, ये बेटा मैंने फ्रीक्वेंसी जानबूझ के ली है ऐसी ताकि कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। अगर डेसिमल में भी आता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैलकुलेटर आपके पास होगा तो आप इजीली कर सकते हैं। अब क्योंकि मैं कैलकुलेटर का यूज़ नहीं कर रहा इसलिए मैंने, मैंने एफ की ऐसी वैल्यूज़ चूज़ की हैं जिसको हम इजीली एम से डिवाइड कर सकें। तो ये बेटा हो जाएगा समेशन एफ ओवर एम, ये बेटा एट आ गया। अब बेटा आपको इसका सम और कर लेते हैं फ्रीक्वेंसी का, सेवेंटी फाइव एंड फिफ्टीन बेटा हो गया नाइन्टी, हंड्रेड, वन सेवेंटी। तो Harmonic Mean का बेटा फॉर्मूला अप्लाई कीजिए। लो जी कलर मैं बेटा चेंज कर लेता हूँ। Harmonic mean is equal to summation, sorry, N upon summation F over M. तो एन की वैल्यू बेटा मैं ले रहा हूँ वन सेवेंटी और समेशन एफ अपॉन एम एट। तो इसको बेटा डिवाइड करेंगे तो एट टू जा सिक्सटीन, वन जीरो, ये ट्वेंटी वन पॉइंट टू फाइव, ये बेटा आई थिंक फाइनल आंसर होगा। बाकी आप कैलकुलेटर से चेक कर लीजिएगा, अ, मेरे ख्याल से यही आ रहा है।
ठीक है बेटा, तो आज हमने बेटा तीन टाइप कर ली, harmonic mean in case of individual series, harmonic mean in case of discrete series and harmonic mean in case of continuous series. तो होप सो आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास को बेटा यहीं ओवर करते हैं। ठीक है, बाय बाय।